नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे कि sumitomo kampani के विद्युत के बारे में बात करने वाले हैं। यह एक pgr है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि विद्युत में कौन सा टेक्निकल है, यह कार्य किस प्रकार करता है, इसका काम क्या है, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है तथा ये इसका कौन सी फसलों में इसका प्रयोग कर सकते हैं और इसकी मात्रा क्या रखनी है और इसका प्राइस क्या है। और साथ में जानेंगे कि अपनी फसलों में इसके क्या नुकसान हैं, इन नुकसानों से कैसे बचे, क्या सावधानी हमें बरतनी चाहिए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना ताकि आपको सही जानकारी हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो विद्युत एक sumitomo kampani द्वारा बनाया गया एक केमिकल है जो कि इसके अंदर टेक्निकल की बात करें तो इसमें आपको paclobutrazol 40% एससी फॉर्मूलेशन में मिल जाता है, जो कि एक pgr है, यानी कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। ये अपने पौधे की अनावश्यक वृद्धि को रोकता है तथा यदि हमारी फसलें कंद वर्गीय फसलें हैं तो उनमें कंद की वृद्धि करता है और ऊपर उसकी ग्रोथ अधिक हो जाती है, उसको रोक कर रोकता है। और जो हमारी जैसे फल फूल वाली फसलें उनके भी ग्रोथ हो जाती है तो उनको रोककर टहनियाँ और उनमें फुटाव लाता है और ग्रोथ को रोकने का कार्य करता है। साथ में यह एक अंतर प्रवाही प्रकृति का केमिकल है, यानी कि सिस्टमेटिक रूप से अपने फसलों पर छिड़काव करने के बाद कार्य करता है और पूरे पौधे में फैल जाता है। और ये जड़ का भी विकास करने का कार्य करता है और पौधे फसल के तनाव सहने की क्षमता को भी बढ़ाता है। और साथ में बात आती है कि यह फल की वृद्धि, फल फूलों की वृद्धि करता है या नहीं, तो यह मुख्य रूप से हमारे पौधे की ग्रोथ को रोकने का कार्य करता है और साथ में जड़ की वृद्धि करता है। तो जब हमारे पौधे में जड़ की वृद्धि होगी तो जो हमारे ज़मीन के अंदर जो पहले से मौजूद पोषक तत्व होते हैं वो जड़ों के माध्यम से पौधे में मिलेंगे तो वो फल फूल की वृद्धि भी होती है। तो आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। अब बात आती है कि यह pgr इसके रिजल्ट कितने दिनों में देखने को मिल जाते हैं, तो इसके रिजल्ट आपको अपनी फसलों में पंद्रह दिनों के अंदर अंदर देखने को मिल जाते हैं। अब इसके कुछ बेनिफिट्स, फ़ायदे के बारे में बात करें तो यह जैसे कि फल फूल वाली फसलों में कोपलों एवं शाखाओं की टहनियों की संख्या में वृद्धि करता है, साथ में पौधे को जड़ीदार आकृति के समान जड़ीदार बनाने का कार्य करता है और ऊपर उसकी ग्रोथ को रोक देता है और नीचे नीचे फैलाता है और गांठों के बीच में टहनियों के बीच की दूरी को कम करता है और फूल और फल आने आने में वृद्धि करता है, बेहतर क्वालिटी का पैदावार होती है तथा लॉन्जिंग में कमी यानी तने का आकार कम होता है, जो कि तने में पोषक तत्व होते हैं वो सारे पौधे में पूरे विकसित हो जाते हैं। अब सुमिटोमो के विद्युत के प्राइस और इसकी मात्रा डोज के बारे में जानने से पहले इसके कुछ नुकसान जान लेते हैं और इनसे किस प्रकार बचना चाहिए। तो इसके नुकसान मुख्यतः यह है कि यह जब अपनी फसल की वेजिटेटिव ग्रोथ होती है शुरुआती अवस्था में जब हम इसका स्प्रे नहीं करना चाहिए। यदि हम शुरुआती अवस्था में ही इसका स्प्रे कर देते हैं तो हमारी पौधे की ग्रोथ सही नहीं हो पाती है और फल फूल लगने में भी बहुत समस्या देखने को मिल जाती है। और कंद वर्गीय फसलों में अगर कंद का विकास होना शुरू नहीं हुआ हो और उससे पहले ही इसका प्रयोग कर लेते हैं तो कंद का विकास भी नहीं होता है और कंद मोटा नहीं बन पाता है। तो आप इसका बात का ध्यान ज़रूर रखें और इसकी मात्रा डोज भी कम ज़्यादा नहीं करें। अगर आप कम ज़्यादा करते हो तो इसमें आपको दुष्प्रभाव देखने को मिल जाते हैं अपनी फसलों पर। तो अब इसके कुछ इस प्रकार से नुकसान है और इसके नुकसान से बचने का तरीका यह है कि आपको सही डोज मात्रा लेनी है अपनी फसलों में प्रयोग करने से पहले, और इसका प्रयोग करते वक्त अपने खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी होना ज़रूरी है। साथ में बारिश का मौसम हो तो स्प्रेडर चिपको का प्रयोग ज़रूर करें इसका स्प्रे के साथ। अब इसका प्रयोग किन फसलों में करें तो इसका प्रयोग आप कंद वर्गीय फसलें, प्याज, लहसुन, आलू से मूंगफली लगा करके सभी कंद वर्गीय फसलों के साथ साथ आप जो फल फूल वाली फसलें होती है, जो ज़मीन के ऊपर फल फूल निकलते हैं, सोयाबीन और सभी प्रकार के जिसकी वेजिटेटिव ग्रोथ अधिक हो जाती है, अरहर, तुअर जैसी फसलें एवं बागवानी, अनार जैसी संतरा बगीचे, इनमें भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब इसके डोज के बारे में बात करें तो इसका डोज अलग अलग फसलों में कुछ अलग अलग हो सकता है थोड़ी बहुत, लेकिन जो कंपनी रिकमेंड करती है तीस एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आपको 200 लीटर पानी में तीस एम एल का प्रयोग करना है। और जो ज़मीन के ऊपर फलती फूलती है उन फसलों में आप तीन से चार एम एल का इसका प्रयोग करना है प्रति पंद्रह लीटर पंप में। और जो कंद वर्ग की फसलें उनमें आप थोड़ी मात्रा बढ़ा सकते हो, चार से पाँच एम एल लेना है। विद्युत का तीस एम एल का पैक आपको लगभग इसके कुल मूल्य की M R P include of all tax पाँच सौ चालीस रुपये है, लेकिन आपको मार्केट में साढ़े तीन सौ रुपये से लगा करके चार सौ रुपये के बीच में आपको तीस एम एल का पैक विद्युत का मिल जाएगा। और पचास एम एल के पैक आपको छः सौ से सात सौ रुपये के बीच में मिल जाएगा। आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और अपने अन्य किसान मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले लेटेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।